मसकार दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं डायरेक्टर सक्ती समानता के सबी फिल्मों के बारे में तो बस आप लोग इस वीडियो के साथ अंतक बने रहेगा साथी साथ आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए किसके ऊपर चाहिए ये भी सतामन में इनकी मूवी आई सेरू और इनकी ये वाली मूवी एवरिज रही इसके बाद सत्ती समानता की मूवी आई ही वी स्टेशन और ये वाली मूवी हिट रही वैसे आपने इस फिल्म को देखा है तो जल्दी से comment box में बताइए इसके बाद इनकी मूवी आई डिडेक्टिव और ये वाली मूवी फ्लॉफ रही 1969 में डिरेक्टर सक्ती समानता की मूवी आई जाग उठा इंसान और ये वाली मूवी एबरिज रही 1960 में इनकी मूवी आई सिंगापूर और ये वाली मूवी सेमी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई जाली नोट और ये वाली मूवी फ्लॉफ रही 1962 में सक्ती समानता की मूवी आई इसी का नाम दुनिया है और ये वाली मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई चाइना टाउन और ये वाली मूवी हिट रही इसके बाद सत्ती समांदा की मूवी आई नौटी वॉय और ये वाली मूवी फ्लॉप रही 1963 में इनकी मूवी आई एक राज और ये वाली मूवी एवरिज रही 1964 में इनकी मूवी आए कस्मीर की कली और ये वाली मूवी हिट रही 1966 में इनकी मूवी आए सावन की घटा और ये वाली मूवी सेमी हिट रही 1967 में इनकी मूवी आए Evening in Paris और ये वाली मूवी फ्लॉप रही 1979 में इनकी मूवी आई आराधना और वाई सब ये वाली मूवी ब्लॉक बश्टर रही 1970 में इनकी मूवी आई पगला कही का और वाई सब ये वाली मूवी फ्लॉप रही इसके बाद इनकी मूवी आई कटी पतंग और ये वाली मूवी हिट रही 1971 में इनकी मूवी आई जाने अन जाने और ये वाली मूवी फ्लॉप रही इसके बाद इनकी मूवी आई अमर प्रेम और ये वाली मूवी सेमी हिट रही 1972 में इनकी मूवी आई अनुराग और ये वाली मूवी सेमी हिट रही 1974 में इनकी मूवी आई अजनभी और ये वाली मूवी एबरिज रही इसके बाद इनकी मूवी आई चरित्रहीन और ये वाली मूवी फ्लॉफ रही 1975 में इनकी मूवी आई अमानूस और ये वाली मूवी हिट रही 1976 में इनकी मूवी आई महभूबा और ये वाली मूवी हिट रही 1977 में इनकी मूवी आई आनन्दाश्रम और ये वाली मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई अनुरोद और ये वाली मूवी भी फ्लॉफ रही 1989 में इनकी मूवी आई दा ग्रेट ग्लेमबर और ये वाली मूवी सेमी हिट रही 1980 में इनकी मूवी आई खाब और ये वाली मूवी फ्लॉफ रही 1981 में इनकी मूवी आई बरसात की एक रात और वाई सब ये वाली मूवी एवरेज रही 1982 में इनकी मूवी आई आयास और ये वाली मूवी फ्लॉफ रही 1984 में इनकी मूवी आई आवाज और ये वाली मूवी एबरिज रही 1985 में इनकी मूवी आई आरपार और ये वाली मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई अलग-अलग और ये वाली मूवी भी फ्लॉफ रही 1990 में इनकी मूवी आई दुस्मन और ये वाली मूवी भी फ्लॉफ रही 1993 में इनकी मूवी आई गीतांजली और ये वाली मूवी भी फ्लॉफ रही 1997 में की मूवी आई आखों में तुम हो और ये वाली मूवी डिजास्टर रही दोस्तो यह था डारेक्टर सकती सामांता का फिल्मे सफर आपने इनकी कॉंसे फिल्म देखी यह जल्दी से कॉमेंट बॉक्स में बताईए इसके लावा आपको अगली वीडियो की स्टॉपिक पर चाहिए किसके उपर चाहिए यह भी जल्दी से हमको कॉमेंट बॉक्स में बताईए तभी तो हम आपके लिए वीडियो ला पाएंगे तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक लिए नमस्कार जैन आपके लिए वीडियो